तो नमस्कार मेरे भाइयों, आज अपन एक ऐसे टॉपिक के बारे में बात करेंगे जो हो सकता है तुम्हें शायद डीमोटिवेटिंग लगे अगर तुम इस वीडियो की सिर्फ शुरुआत सुनते हो, लाइक शुरुआत का पाँच मिनट सुनते हो। हो सकता है ये वीडियो आधे घंटे का हो, हो सकता है पूरा एक घंटे का हो, बट अगर आज तुम 2024 में हो, तुम अपना फ्यूचर बनाना चाह रहे हो, तुम लाइफ में बड़ा सोच रहे हो, लाइक इलेवेंथ ट्वेल्थ में हो, इवन चलेगा इलेवेंथ में भी हो तो चलेगा, ट्वेल्थ में हो, 2025 में boards देने वाले हो, and the sole motive is not just to clear twelfth boards, but it is also about making a future out of it, right? CUET भी देना है, अच्छे कॉलेज में भी जाना है, then वहाँ पे भी पर्पस फुलफिल नहीं हो रहा है, because by the end of the day who wants to just get into a college and that's it. सही बात है। It's, it's more about getting that degree जो कि कन्वर्ट होगी एक अच्छे जॉब में, एक अच्छे पैकेज में। तब तो मैटर करेगा कि ये सब जो किया, ये जो प्रोसेस था, ये बहुत सही रहा। बट सोचो अगर कि तुम सिर्फ ये फोकस लेके चल रहे हो, I know short run में सबके फोकस बहुत बहुत पर्टिकुलर हो जाते हैं, बट लॉन्गर रन की मैं बात करूं, अगर तुम ये फोकस लेके चलोगे कि boards are everything और इस वीडियो को पूरा नहीं देखोगे एंड स्टार्ट जजिंग कि यार शायद थंबनेल सिर्फ अटेंशन के लिए था, जो कि है लिटरली, तो फिर तुम फंस जाओगे, फिर तुम पूरे वीडियो को देखना ही नहीं चाहोगे and you will derive a conclusion कि यार इस वीडियो से कोई वैल्यू नहीं मिल रही है मुझे। तो वीडियो एंड तक देखना एंड समझना कि मैं तुम्हें समझाना क्या चाहता हूं by the end of the day कि why your twelfth board exams in 2025 won't matter at all when it comes to your career options. तो ये वीडियो है किसके लिए, लिख के देखते हैं, ठीक है। ये वीडियो उन लोगों के लिए जो ट्वेल्थ में हैं, जो कि आज एक ओपिनियन फॉर्म कर सकते हैं, because obviously यार जिस मतलब पूरे स्कूल टाइम पीरियड में अगर मैं देखूँ ना, तो you have been into like school for almost twelve years. कोई और पहले से पढ़ना चालू कर दे तो हाँ ठीक है, चौदह साल निकाले होंगे, बट ठीक है लोग बारह साल निकालते हैं, एंड कोई यूट्यूब पे आके ये बोल दे कि your twelfth won't matter at all, तो गुस्सा तो आएगा ना, नेचुरल है। हाँ, तो एक ट्वेल्थ वाले हो गए जिनका या तो पॉजिटिव ओपिनियन होगा या फिर होने वाला है टिपिकली ऐसा नेगेटिव ओपिनियन, बिल्कुल एकदम नीचे जाने वाला है, ठीक है। या फिर ये वीडियो देख रहे होंगे वो कॉलेज के बच्चे जिनको कॉलेज में जाके रियलिटी तो पता चल रही होगी कि भाई ये बंदा सही कह रहा है, ट्वेल्थ मैटर नहीं करती, क्योंकि मैं ट्वेल्थ देकर कॉलेज में आ गया हूँ और मुझे यहाँ आके मेरा रियलिटी चेक मिल रहा है कि ट्वेल्थ से कॉलेज में आना तो सिर्फ एक जर्नी थी, ये ऐसी वाली जर्नी बस एक ट्रांजिशन फेज था मेरा जहाँ पे मैं एक, एक, एक कंट्रोल्ड एनवायरनमेंट से निकल के एक कॉलेज के ओपन एनवायरनमेंट में आ गया हूँ, ठीक है। या फिर कोई मेरे से बहुत पहले से जुड़ा हुआ है, मतलब 2017 से मैं क्लासेस वगैरह लेता रहा हूँ, पढ़ाता रहा हूँ यूट्यूब पे, मतलब बहुत अर्ली डेज से मैं यूट्यूब पे हूँ। जब शुरुआती हुई थी पढ़ाने की और you know ये ट्रेंड चालू हुआ था, तो वो लोग देख रहे होंगे जो आज के टाइम पे मे बी पोस्ट ग्रेजुएशन के टाइम पीरियड में होंगे, या मे बी वो शायद सीए वगैरह कर रहे होंगे, सीएस कर रहे होंगे, सीएमए कर रहे होंगे, एमबीए कर रहे होंगे, ये ऐसे लोग हैं, राइट। ये लोग मेरा वीडियो देख रहे होंगे। तो अगेन ये तीनों ऑडियंस जो है जो इस वीडियो को देखेगी, I want कि तुम अपना ओपिनियन इस पूरे वीडियो को देखने के बाद एंड में ज़रूर देना कि जो आज मैं पॉइंट रख रहा हूं उससे तुम कितना रिलेट कर पाते हो। फायदा क्या होगा वो भी बता देता हूं, and then I will start the video. Twelfth वाले को कॉलेज वाले का ओपिनियन या पर्सपेक्टिव पता चलेगा, कॉलेज वाले को वो जो प्रोफेशनल डिग्रीज आज कर रहे हैं उनका ओपिनियन और पर्सपेक्टिव पता चलेगा, एंड कमेंट्स में हो सकता है एक पूरा डिस्कशन चालू हो जाए, मे बी डिबेट चालू हो जाए कि फिर मैटर क्या करता है by the end of the day. अगर मुझे एक जॉब अच्छी चाहिए है तो व्हाट विल मैटर इवेंचुअली, ठीक है। सो लेट्स स्टार्ट. सबसे पहले बात करते हैं हमारे ट्वेल्थ के बच्चों से, जो कि सबसे ज़्यादा आज के टाइम पे एग्रेसिव, परेशान और नहीं, एग्रेसिव परेशान तो नहीं बोलूँगा, but you know you are trying to find out a reason कि भैया हमें बताओ यार, हम जो ये कर रहे हैं ना, इसका आखिर सीन क्या है। अगर हम आज ट्वेल्थ में इतनी मेहनत करेंगे, बहुत अच्छा रिजल्ट लेके आएंगे, बोर्ड एग्जाम्स में बिल्कुल डेडिकेटेडली पढ़ेंगे, अभी डेट शीट आई है 12th boards के लिए, तो हमें पढ़ाई चालू कर देनी है, you know हम लगन से काम कर रहे हैं, मेहनत कर रहे हैं, भैया हमें बताओ what will be the result eventually, वो ट्वेल्थ के बाद किस तरह से कन्वर्ट होगा। अब ध्यान से बात सुनना, ट्वेल्थ अगर तुम आज एक अच्छे परसेंटेज से निकाल भी लेते हो तो that won't guarantee you the success. तुम्हें सक्सेस नहीं मिल जाएगी उससे। तुम ये नहीं सोच सकते, तुम्हारे माइंड में ये क्लैरिटी नहीं आ जाएगी जो आज से 3 साल पहले, 4 साल पहले आ जाती थी कि यार चलो ट्वेल्थ निकाल लिया, एक यहाँ से एक बढ़िया कॉलेज तो अब पक्का है, कुछ नहीं होगा तो भी मैं एक अच्छे कॉलेज में बैठा हुआ अपनी डिग्री कंटिन्यू कर रहा हूँ, राइट। एक, एक ट्रांजिशन बहुत स्मूथ हो जाता था। ट्वेल्थ में अच्छे परसेंटेज आए, अच्छे कॉलेज के लिए अप्लाई किया, अच्छे कॉलेज में अपना एडमिशन हो गया, वहाँ पे अब मुझे मालूम है कि मेरे 3 साल तो सेट हैं, और वो 3 साल एक अच्छे कॉलेज में निकालने के बाद बिलीव मी वो जो माइंडसेट बन जाता था, उसके बाद तुम आराम से किसी सी ए, सी एम ए जो भी डिग्री तुम लेना चाहते हो या तो साथ-साथ में करने लगते थे, या फिर अगर साथ में नहीं भी करते थे तो एटलीस्ट आफ्टर कॉलेज तुम शुरू कर देते थे, बिकॉज तुम्हारा दिमाग उस तरह से डेवलप हो जाता था। अब तुम्हें मालूम है कि ट्वेल्थ और कॉलेज के बीच एक चीज़ आ चुकी है जिसको हमने नाम दिया है CUET. ये एक ऐसा बड़ा प्रॉब्लमेटिक एग्जाम बन गया है जिसको अगर तुमने ढंग से नहीं समझा और तुमने अभी भी वो एक ही माइंडसेट बना रखा है कि भैया मेरे को तो सिर्फ एक ही चीज़ तो करनी है और वो है हार्ड वर्क, अगर मैं वो करते चले जाऊंगा तो मैं तो फिर सब लाइफ में अचीव कर लूंगा, तो फिर तुम उल्टी गिनती चालू कर दो तुम्हारे करियर की कि तुमने वो माइंडसेट ही डेवलप नहीं किया जिस तरह से तुम्हें तुम्हारा करियर बनाना था। See what I am trying to tell, मैं थोड़ा और ईजी कर देता हूं, है ना, सो that तुम्हें पहले फेज में जो ट्वेल्थ के बच्चे जिनसे मैं बात कर रहा हूं तुम्हें ज़्यादा क्लैरिटी हो थॉट्स की कि मैं कहना क्या चाहता हूं। पहले हार्डवर्क काम करता था क्योंकि ट्वेल्थ का एग्जाम दिया, वो मैटर कर गया कॉलेज में, कॉलेज अच्छा मिला तो कॉलेज ने डिसिप्लिन्ड रखा, जब कॉलेज ने डिसिप्लिन्ड रखा, कॉलेज ने मेहनत करवाई, मैक्सिमम टाइम तुम्हारा कॉलेज में, कॉलेज प्रोजेक्ट्स में, लेक्चर्स में गया, अलग-अलग इवेंट्स को कवर अप करने में गया, तो वो discipline तुम्हारा काम आया प्रोफेशनल कोर्सेज में। प्रोफेशनल कोर्सेज ने और discipline बना दिया बिकॉज उनको क्रैक करना और डिफिकल्ट होता था। तो जब तुम वो 23-24 की एज अटेन करते हो तो तुम्हारी जॉब फिर पक्की हो जाती थी बिकॉज तुम्हें मालूम है कि स्ट्रगल ऐसे ही होती थी। तो तब एक हार्डवर्क काम करता था। आज वो हार्डवर्क काम क्यों नहीं करेगा? Because your 12th marks will not guarantee you a very good college. And अगर अभी भी तुम्हें ये लगता है, अभी भी इस डिलेमा में हो कि ठीक है ना यार भैया नहीं भी मैटर करता तो क्या मेहनत करना बंद करने वाला सीन, नहीं, मैं वो नहीं कह रहा, मैं उसी तो टॉपिक पे आना चाह रहा हूं कि मेहनत कैसे करनी है और कितनी करनी है। तो what will matter eventually is कि CUET जब एक्चुअल में इतना कॉम्प्लिकेटेड एग्जाम हो गया है, हम लोग वो हैं जो जानते हैं internally. I have been into teaching from past 15 years, 15 साल मैंने यही काम किया है। 18 साल की उम्र से जब मैंने होश संभाला था, मैं तब से लेके पिछले साल तक तो एटलीस्ट यही काम कर रहा था। I know CUET किसी ना किसी हद तक लक का गेम भी बन चुका है। It is not completely about the hard work you are putting in because you are not aware about the questions that are going to be asked in CUET. तो कंक्लूजन क्या है, राइट? अब तुम्हें यह जानना होगा। See again I am telling you, चलो इसको एक नया ओपन करते हैं, तुम्हें मैं आ, नए तरीके से समझाता हूं, ठीक है? तुम अभी हो ट्वेल्थ में। आज तुम्हारे लिए इंपॉर्टेंट पता है क्या हो गया है कि तुम CUET के भरोसे ना बैठो, अपने कॉलेज को फिगर आउट करने के लिए, क्योंकि वो हो गया तुम्हारा गेस गेम, राइट? अब ये जो कॉलेज की डायरेक्ट एंट्री थी ये यहां पे आके बंद हो गई। जो डायरेक्ट एंट्री थी वो नहीं है, अब तुम्हें CUET में जाना है, CUET से मतलब CUET का एग्जाम देना है बेसिकली, और CUET से तुम्हें कॉलेज में जाना है, राइट? अब जब ये डायरेक्ट एंट्री तुम्हारी बंद हो चुकी है तो तुम ट्वेल्थ में कितनी भी मेहनत कर लो वो मैटर नहीं कर रहा, CUET में कितनी भी मेहनत कर लो वो मैटर नहीं कर रहा। क्यों? क्योंकि I am not saying again कि मेहनत मत करना, फिर इस वीडियो को गलत मत लेके जाना और डिसलाइक मत कर देना कि यार भैया कुछ भी समझा रहे हो यार आप, तो गेम समझो।
इस फास्ट मूविंग ज़माने में जो गेम है करियर बनाने का, उसको इन डेप्थ जाके समझना, फोकस करके समझना बहुत ज़रूरी है। और ये वो इंसान कह रहा है जिसने 20 days pledge में तुम्हें पढ़ाया हुआ है, या तुमने अगर देखे होंगे प्रीवियसली तो। अगर तुमने ट्वेल्थ में मेहनत की है तो तुम्हारी एक कैपेबिलिटी निकल के आती है कि तुम हार्ड वर्किंग हो। तुम्हारा ट्वेल्थ में रिजल्ट आ गया, मान लेते हैं भैया तुमने 90% क्रैक कर लिया ट्वेल्थ में, तो एक चीज़ तो क्लियर है कि तुम हार्ड वर्किंग हो, तुमसे हार्ड वर्क हो जाता है, तुमसे मेहनत हो जाती है। अब अगर तुम 90% के आसपास भी हो, अरे मैं तो यहाँ तक कहता हूँ, पता है 90% छोड़ो, मेरे को 70% से लेके 90% वाले जो हैं मुझे वो भी बहुत पसंद है। 90 के ऊपर तो तुम फिर वो डिफाइन कर ही लोगे तुम्हें तुम्हारी लाइफ में कहाँ जाना है, कि अगर even college if you are not not getting good, I know you will be able to crack professional degrees and तुम एक अच्छा प्रोफेशनल कोर्स करके भी आगे निकल सकते हो। But let's keep an ideal bracket जहाँ पे जो बच्चा ट्वेल्थ में मेहनत करता है वो 70% तो स्कोर कर ही लेता है गिरी से गिरी हालत में, जो करियर को लेके, जो ट्वेल्थ को लेके सीरियस है। और वो बच्चा जो इस वीडियो के नीचे कमेंट करेगा जो मैटर करता है जिसको ट्वेल्थ, तो वो 70% तो स्कोर कर रहा होगा कि भैया ये तो मैं कर लूंगा। और 90% तक कुछ लोग पहुंच जाते हैं, उनकी भी बात कर लेते हैं, because I have seen जो एक्चुअल में जिन लोगों के साथ गलत होता है, गलत होता है मतलब क्या है, यूं बोलूं तो they always blame their luck कि यार भैया लक अच्छा नहीं है, इसलिए ना मैं जब तैयारी करता हूँ, मेहनत करता हूँ, हार्डवर्क करता हूँ, तो अब मैं आ जाता हूँ 70-75%। मुझे मालूम है मैं इलेवेंथ में इतनी मेहनत नहीं की थी, मैंने स्कूल में इतना कभी ध्यान नहीं दिया है, तो I know कि 80% तक मैं खींच लूँगा। जब हाथ में डिग्री आई, जब हाथ में मार्कशीट आई, तो पता चला कि 78% बने, 77% बने, 72, 75% बने। ऐसे भी लोग हैं जो हमेशा लक को ब्लेम करते हैं। फिर वो लोग हैं जो 90% के बहुत क्लोज आके रुक गए एंड डिसहार्टन हो, बुरा लग गया यार कि मैंने इतनी मेहनत की एंड एंड रिजल्ट क्या निकला, मेरे 88 या 89% बने। तो तुम समझ रहे हो ट्वेल्थ में कितने सारे बच्चे हैं अलग-अलग वेरिएशन के, जिनके अलग-अलग, मतलब there are so many variables working around, but ऐसे कितने बच्चे हैं जिनके you know अलग-अलग रिजल्ट्स आ रहे हैं। एंड तब जाके आंखें खुलना चालू होती है कि अगर मुझे ट्वेल्थ बोर्ड में ऐसा धक्का मिला है जहां पे now I am into a bracket of 70 to 90%, तो मुझे ये बताओ कि CUET में फिर क्या गारंटी है जो अभी कुछ साल पहले से शुरू हुआ है, जिसकी चेकिंग पे ऑलरेडी बहुत क्वेश्चंस हैं, यूट्यूब पे तुम जाके वीडियोस देखो कि CUET में क्या-क्या बुरे हालात पैदा हो जाते हैं जहां बच्चों का करियर कॉम्प्रोमाइज हो जाता है। तो again you are into a dilemma कि जब मैं हार्डवर्क कर रहा हूं, जब मैं मेहनत कर रहा हूं, जब मुझे मालूम है कि मेरे हाथ में जो है अपार्ट फ्रॉम मनी है ना, इसको हटा देते हैं, मनी के कॉन्टेक्स्ट को यहां पे अपन रेड कर देते हैं कि भाई अपार्ट फ्रॉम मनी तुम मेरे से जो करवा लो ना मेहनत के फॉर्म में, क्योंकि आज मेरे पास करने के लिए या ऑफर करने के लिए सिर्फ एक चीज़ है, मेहनत, हार्डवर्क है, तो वो तुम मुझसे जितना भी करवा लो मैं तुम्हें करके देगा। हार्डवर्क करवा लो, पैसा नहीं है। तो उस कॉन्टेक्स्ट में देखा जाए तो मेरे पास आज एक एस्टेब्लिश्ड वे है सक्सेस को पाने का, and that is the hard work. तो तुम ये बताओ, मेरा तुमसे ही ये पूछना है, अगर कोई भी ये बच्चा अकेले बैठ के देख रहा है ना, जस्ट कमेंट डाउन बिलो, अगर तुम 70 से 90% के बीच में रिजल्ट लेके आते हो तो क्या तुम खुद को फेलियर कंसिडर करोगे? तुम बोलोगे क्या तुम फेलियर हो गए? नहीं ना। और उसके बाद फिर तुम CUET देते हो एंड 14 लाख बच्चा बैठता है CUET देने, नियर अबाउट 14 लाख बच्चा बैठता है, और तुम CUET देते हो और CUET में भी तुम्हें वो कॉलेज नहीं मिलता जो तुम ड्रीम कर रहे थे, तो तुम क्या खुद को फेलियर बोलने लगोगे? नाउ आई थिंक सो ये पिक्चर यहां इस पॉइंट तक आते आते कितने मिनट हो गए अपन को करते हुए, 13 मिनट, राइट? यहां पे अब क्लियर होना चालू होगा कि मैं बात क्या कर रहा था। तुमने सारी मेहनत की, तुमने सारा हार्डवर्क किया, लेकिन तुम्हारा ट्वेल्थ में परसेंटेज वो नहीं बना जो तुम चाहते थे। इट कैन बी कि तुम 96% चाह रहे थे लेकिन 92% बना, राइट? इट कैन बी कि तुम 88% चाह रहे थे लेकिन 79, 80, मतलब लाइक 80 क्रॉस नहीं कर पाए तुम, तो क्या तुम फेलियर हो गए? उसके बाद क्या हुआ कि फिर तुमने CUET दिया। जब CUET भी दिया तो तुम्हारा रिजल्ट आया, अच्छा आया, ऐसा नहीं कि खराब आया, but that college that you were targeting again वो कॉलेज तुम्हें नहीं मिला। अब यहां पे जो कॉलेज का बच्चा देख रहा है, जिसने पिछले साल कॉलेज में एडमिशन लिया होगा, वो तुम्हें बहुत क्लियरली बता सकता है कि बेटा तुम्हारा एक्चुअल में करियर को लेके माइंडसेट यहां पे ना, ये, ये जो ये क्लाउड तुम्हारे दिमाग के ऊपर था, ये क्लाउड ये ऐसा हो जाएगा जहां तुम्हें एक बार ट्वेल्थ में धक्का लगा, एक बार तुम्हें CUET में धक्का लगा, तो तुम्हारा माइंडसेट गया। ये तुम्हें कॉलेज में बैठा हुआ हर बंदा वो बता देगा जिसको एक बार ट्वेल्थ में ध-, धक्का मिला, धोखा मिला, धक्का धोखा तो नहीं बोलूंगा, आई शुड से धक्का मिला, ठीक है, ट्वेल्थ में धक्का मिला कि एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं आया, फिर CUET दिया तो CUET में भी एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं आया। अब जब दोनों में ही एक्सपेक्टेड रिजल्ट नहीं आया तो you will be so clueless in life कि तुम्हें अब समझ में नहीं आएगा कि मैं करूं क्या, और तुम्हें चीजें आउट ऑफ कंट्रोल जाती हुई दिखेंगी। And then the stage will come जहां तुम you will start compromising with your life. क्यों? क्योंकि तुम्हें मालूम है कि ट्वेल्थ का तुम्हारा रिजल्ट वैसा नहीं बना, CUET नहीं बना, तो तुम्हें क्या लगेगा कि अब तो जो कॉलेज मिलेगा वो लेना पड़ेगा ना। You can not sit at home and, uh, घर पे बैठ के ठीक है ना जैसा चल रहा है लाइफ में चलने देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। You have to go to a college, right? और वहां पे जब तुम कॉम्प्रोमाइज कर लोगे तो तुम्हारे हार्ड वर्क की वैल्यू हो जाएगी जीरो। एक बहुत बड़ा जीरो तुम्हारे हार्ड वर्क के आगे निकल आएगा।
एंड then सबका एक जो प्लान होता है, बैकअप प्लान जैसे तुम लोग बोलते हो कि अरे ठीक है ना, CUET नहीं निकला, ट्वेल्थ नहीं निकला, तो that doesn't mean कि you know twelfth boards won't matter in 2025, that doesn't mean college degree won't matter in 2025। हम एक काम करेंगे ना, हम सीए कर लेंगे ना। बट तुम ये नहीं समझ रहे, तुम्हारा लक फैक्टर तुम्हारे साथ खेल खेल रहा है। ट्वेल्थ में भी खेला है, CUET में भी खेला है, क्या गारंटी है कि सीए निकल ही जाएगा और वहाँ फेलियर हिट नहीं होगा, है ना। अब, अब यहाँ पे हो सकता है तुम इस दिमाग में आ जाओ, मतलब इस माइंडसेट में आ जाओ कि यार ये पूरा वीडियो बड़ा नेगेटिव जा रहा है, है ना। ये पर्सपेक्टिव एक ऐसा जा रहा है जहाँ अगर ये वीडियो देख लिया तो कल से पढ़ने से मन ही उठ जाएगा। तो अगर तुम में से कोई ऐसा है तो ये वीडियो अगेन मैं बोलूँगा, if you are in twelfth and you think like that कि ये वीडियो एक नेगेटिव motivation की तरह जा रहा है, you have to stop watching here. But if you have to find the solution and अगर तुम्हें लॉजिकल लेवल पे मोटिवेट होना है तो अभी जो मैं ये काम कर रहा हूँ तुम्हारे साथ, तुम्हारे ब्रेन की रीवायरिंग कर रहा हूँ, just wait and let me come to the other side of the video to make you realise कि तुम कितना बड़ा एक विजन जो है, एक माइंडसेट जो है वो छोड़ के ब्लाइंडली मेहनत कर रहे हो। एंड अगर तुम बस उसी चीज़ में ट्रांजिशन अच्छे से कर लो, सिर्फ अपने माइंडसेट का वो ट्रांजिशन अच्छे से कर लो, your hard work will always value. कभी ऐसा नहीं होगा कि तुम फेल हो रहे होगे। अगर तुमने अपने आप को वर्स्ट सिचुएशन में तैयार करना सीख लिया, you will never fail in life. ठीक है, तो चलो नेक्स्ट आते हैं अपन, आखिर इसका सोल्यूशन क्या है। फिर तुम्हें सोल्यूशन जानना है, let's start with the solution. Number one, start focusing on, सबसे पहली चीज, सबसे पहला रूल बना लो कि what you want to achieve in life. अब वो याद रखना ट्वेल्थ नहीं हो सकता, because this is my honest and humble opinion, your twelfth degree will not matter at all. आज के टाइम पे ऐसा कोई ऑर्गेनाइज, ऑर्गेनाइजेशन नहीं बैठा, ऐसी कोई कॉर्पोरेट, uh, सेक्टर में कोई कंपनी नहीं बैठी, uh, ऐसी कोई बिग फोर नहीं बैठी जो तुम्हारा ट्वेल्थ का रिजल्ट मांगती हो। तो number one, twelfth won't matter, you score good result, that is up to you, तुम्हारा पर्सनल ओपिनियन है, बहुत अच्छी बात है, ट्वेल्थ का रिजल्ट करो, अच्छा बनाओ। Your college degree won't matter, ये भी मैं तुम्हें बता दूं, if you are not into the top three, uh, colleges of Delhi University, तुम्हारी कॉलेज डिग्री भी मैटर नहीं करेगी। That is a very big fact check. हाँ, कीपिंग इन कंसिडरेशन कि तुम्हारा सा-, सात लाख का मैक्सिमम पैकेज भी बन जाए तो तुम बहुत खुश हो, तो फिर कॉलेज डिग्री will matter, ठीक है। लेकिन अगर तुम्हें लगता है कि सात लाख में कुछ नहीं हो सकता, अब सात लाख का मतलब क्या हो गया, अगर मैं सात लाख को अब बारह महीने में बांटता हूँ, चलो ठीक है, बारह महीने में बांटता हूँ और हर महीने भी मुझे साठ हज़ार मिलते हैं, ठीक है, तो मेरा बनता है सात लाख बीस हज़ार रुपये। अगर तुम्हें लगता है कि तुम हर महीने मैक्सिमम इस सैलरी से आज से पाँच साल बाद खुश हो जाओगे तो वेल एंड गुड, यहाँ तुम्हारा लाइफ सेटल हो गया कि कोई भी एक मीडियोकर कॉलेज भी तुम्हें मिल जाएगा, and that should be mediocre में भी अबव एवरेज वाले कॉलेज है ना, क्योंकि वहाँ से अगर तुम नीचे चले जाओगे तो बेटा चार लाख से ऊपर का कोई पैकेज नहीं दे रहा है तुम्हें। तो अगर तुम इस ब्रैकेट के अंदर बैठ सकते हो तो बहुत अच्छी बात है, योर कॉलेज विल मैटर, ठीक है। मैं ये चाहता हूँ कि इस वीडियो को देखने के बाद तुम ये दोनों चीजें स्किप करके, ट्वेल्थ और कॉलेज स्किप करके, start focusing about what you want at the end of your degree. Twelfth छोड़ दो, CUET छोड़ दो, कॉलेज छोड़ दो, प्रोफेशनल डिग्री छोड़ दो, start discussing with your parents, start discussing with your teachers, start discussing with someone जिसको तुम ट्रस्ट करते हो और तुम्हें मालूम है कि वो तुम्हें सही गाइड करेगा। Start discussing about what you want to become at the end of each and every degree that you aspire right now. आज जो तुम्हें चाहिए है, आज जो तुम, अ, डिग्री बनाना चाहते हो, उसका एंड रिजल्ट क्या होगा, वहाँ पे तुम किस जॉब, किस पोजीशन पे पहुँचना चाहते हो, उसके बारे में बात करना चालू करो। And believe me, your 99% problems will be solved. क्यों? क्योंकि उसके बाद नंबर वन चीज मैटर नहीं करेगा तुम्हारी ट्वेल्थ में कितने नंबर आ रहे हैं, ठीक है। तुम्हें मालूम है कि तुम्हें सीए निकालना है, तुम जब जॉब के लिए जाओगे तो तुम्हें सीए की डिग्री तुमसे मांगी जाएगी कि भैया तुम सीए हो या नहीं हो, राइट? सही बात है, ट्वेल्थ की डिग्री तो नहीं मांगते वो। अगर तुम किसी कॉर्पोरेट में अप्लाई करने जाते हो एंड तुम एक प्रोफेशनल सीए हो, वहाँ लिखा हुआ है कि भैया सीए चाहिए है मुझे, तो what they will do is they will ask for CA degree. तो तुम्हारी सीए डिग्री मैटर करेगी, ट्वेल्थ तो मैटर करेगा नहीं। तो तुम्हारा एंड गोल हो गया कि तुम्हें सीए बनना है। सोचो कितनी मेहनत लगती है यहाँ तक पहुँचने में, माइंडसेट को प्रिपेयर करने में कि भैया कुछ इंपॉर्टेंट बताएँगे, लेकिन इनके वीडियो को मुझे ऑलमोस्ट 20 मिनट पहले सुनना पड़ेगा, क्योंकि पहले तुम्हारी वो जो ब्रेन के अंदर एक क्लटर बना हुआ है ना, एक गलत धारणा बनी हुई है ये वाली, इसको पहले हटाना ज़रूरी है। हट गया तो ये रहे तुम खड़े हुए, देखो मैं तुम्हें दिखाता हूँ, ये रहे तुम, थोड़ा सा गंदा बना है बट ठीक है तुम देख लेना, ये हो तुम। नाउ तुम्हारा एंड गोल बन गया कि भाई मेरे को तो सीए करना है। अब क्या मैटर नहीं करता ट्वेल्थ कैसा जाएगा, तुम्हें ये मैटर नहीं करता कि तुम्हारा CUET कैसा जाएगा, तुम्हें ये मैटर नहीं करता कि तुम्हारा कॉलेज कैसा जाएगा, बिकॉज यू नो कि जो मुझे जॉब मिलेगी, जो मुझे करियर बनाना है, जो मुझे ग्रोथ चाहिए है, जो मुझे सैलरी चाहिए है, वो मुझे सिर्फ एक ही चीज़ से मिल सकती है, वो ना CUET है, ना कॉलेज है, ना ट्वेल्थ है, सिर्फ वो एक चीज़ है और वो है मेरा सीए।
तो मुझे अब हंड्रेड परसेंट जो हार्डवर्क जो मैंने ट्वेल्थ से ही शुरुआत कर दी थी, या मैं तो बहुत डेडिकेटेड इंसान था, बहुत डेडिकेटेड बच्चा था, वो नाइन्टी परसेंट लाना तो यार मेरे बचपन की थी चीज़ यार। मैं तो टेंथ में भी ninety five, ninety six percent लेके आया था, मैं तो इलेवेंथ में भी क्लास का टॉपर रहा था, मेरे तो ट्वेल्थ में भी आने वाला है बहुत अच्छा रिजल्ट। तब भी तुम्हारा अब देखो बोर्ड मैटर नहीं कर रहा। तुमने क्या अब दिमाग में बना लिया, तुमने अपने ब्रेन को कैसे रिवायर कर लिया, this above ninety percent result of mine will make sure that I am hard working enough, मैं अच्छा खासा हार्ड वर्क करना जानता हूं, and this hard work, this hard work will transform into getting me a C A degree. वो मेरे को सी ए डिग्री ला के देगा। हाँ, it can be C S degree, it can be C M A degree, but you understood my point कि तुमने वो फेजेस जंप कर दिए जिनका आज के टाइम पे लिटरली कोई लॉजिक नहीं है। Now there are exceptions to everything. I am not saying 12th degree, CUET degree and C, uh, and, uh, college degree. It's a complete waste. नहीं, it's irrelevant. वो जरूरी है तुम्हें समझना कि मैं किस कॉन्टेक्स्ट में क्या चीज़ बोलना चाहता हूं। चौदह लाख बच्चा जब बैठ रहा है ना CUET देने, चौदह साढ़े चौदह लाख बच्चा जब बैठता है, fourteen point five lakh something, you have to understand one fact कि सबके लिए एक तरह की चीज़ नहीं काम करती है। So what I am talking about is someone जो again is in a bracket of again scoring somewhat seventy percent to ninety percent and even above चलेगा। इस वीडियो को जो एंड तक देखेगा मैं बताऊंगा कि अगर तुम फिफ्टी परसेंट एंड बिलो भी हो, ठीक है, अगर तुम ये फिफ्टी परसेंट एंड बिलो भी हो एंड फिफ्टी से सेवेंटी परसेंट भी हो तो तुम क्या कर सकते हो, मैं वो भी इस वीडियो के एंड में इंक्लूड करूंगा। बट अभी चलो इसको कंटिन्यू करते हैं कि तुम सेवेंटी से नाइन्टी परसेंट के बीच में हो। तो प्रॉब्लम कहाँ आ गई है आज के टाइम पे हमारे माइंडसेट में ना, जब से, अ, ये जो कमिंग जनरेशन के अंदर जो क्विक फॉर्मेट चीज़ें डाल दी गई हैं, चाहे वो इंस्टाग्राम रील्स वगैरह, whatever the things are, you know obviously कि क्या चीज़ें आज के टाइम पे वर्क अराउंड कर रही हैं। हमारे गोल्स जो हैं बहुत शॉर्ट टर्म हो गए हैं। We have started thinking about कि what is next we have to achieve. So that is not at all a problem कि तुम शॉर्ट टर्म टारगेट्स ना रखो, but ultimately you have to understand कि उसका लॉन्ग टर्म इंपैक्ट क्या होने वाला है। इसको मैं हिंदी में समझाता हूँ एक अच्छे एग्जाम्पल को देके कि जब ट्वेल्थ की शुरुआत होती है ना, तो हम फर्स्ट यूनिट टेस्ट जब पढ़ रहे होते हैं और उसमें या फर्स्ट टर्म जो भी तुम्हारा होता है जब हम पढ़ रहे होते हैं उसमें रिजल्ट अच्छा नहीं आता है, तो माँ बाप ये नहीं बोलते कि यार ये वाला यूनिट टेस्ट नहीं अच्छा गया तो ठीक है, नहीं है ये वो, नहीं, वो भले ही वो बोलेंगे लेकिन उसके साथ ये भी बोलेंगे अब जब तुम्हारे फर्स्ट टर्म में ही नंबर अच्छे नहीं आ रहे तो boards में क्या ही कर लोगे तुम, राइट right? अगर तुम्हारे हाफ ईयरली में अच्छे नंबर नहीं आते हैं तो घर वाले again they will say, even teachers will say कि अगर तुम्हारे अभी अच्छे रिजल्ट नहीं आ रहे हैं तो तुम्हारे बोर्ड एग्जाम्स कैसे अच्छे होंगे। अगर तुम्हारे प्री boards अच्छे नहीं जा रहे हैं तो again the same thing you will hear from teachers and parents कि तुम्हारे जब ये नहीं अच्छे जा रहे तो तुम्हारा ट्वेल्थ बोर्ड कैसा जाएगा, फिर तुम CUET कैसे करोगे एंड then तुम्हारा कॉलेज कैसे अच्छा मिलेगा।
बट यहीं पे लोगों की बातें खत्म हो जाती हैं। मैंने आज तक किसी टीचर को, keeping in mind certain limited teachers, नहीं बात करते सुना कि बेटा तुम, अ, you know CA कब बनोगे और शादी किससे करोगे वाला scene. Nobody talks anything about that, that kind of future, because आज से पाँच सात साल बाद तुम भी कहाँ होगे और वो टीचर्स भी कहाँ होंगे किसी को नहीं पता। बट जब हम अपने माँ बाप और टीचर्स को बात करते देखते हैं and we understand that they are talking in the long run, they are talking about the main 12th board result, they are talking about in which college we are going to be in. जब वो बात कर रहे हैं इतने लॉन्गर विजन की, तो इसको और ही तो एक्सपैंड करके देखना है, और ही ब्रॉडर पिक्चर में तो देखना है, बिकॉज हम भी तो बच्चे हैं, हमें भी तो हमारा करियर बनाना है ना। By the end of the day जो करियर बनेगा वो बनेगा किसका, वो तुम्हारा बनेगा। तो you have to understand that fact. अगर तुम इस बारे में नहीं सोचोगे तो पेरेंट्स अभी इतना लॉन्ग टर्म तुम पे लोड नहीं डाल सकते। उन्हें मालूम है जब तुम्हारे टर्म वन में ही अच्छे रिजल्ट नहीं है, तुम्हारे, अ, हाफ ईयरली में प्री boards में ही अच्छे रिजल्ट नहीं है, तो तुम क्या ही फिर उससे, उससे आगे का सोचोगे। तो तुम्हारी पेरेंट्स ने पहले ही समझ लिया है कि you don't have the capability कि तुम ट्वेल्थ में रह के एक सीए बनने का सपना देख सको। हाँ, हियर एंड देयर वो कभी बात कर देंगे, या कई बच्चे ऐसे भी होते हैं जो ट्वेल्थ के साथ सीए की तैयारी कर रहे होते हैं, वेल एंड गुड, बट उनकी क्वांटिटी कितनी है, वो कितने लोग हैं, वो भी तो देखो ना यार। Hardly we are talking about one percent और less than one percent, literally less than one percent जो सीए में एडमिशन लेके बैठे हैं ट्वेल्थ के साथ साथ। कॉमर्स की बात कर रहा हूं, उन बच्चों की बात कर रहा हूं जिनका वैसे भी रेशियो कॉमर्स लेने का over the period of time कम ही होता जा रहा है रादर देन बढ़ने के। मतलब मैक्सिमम बच्चे ह्यूमैनिटीज में जा रहे हैं instead of getting commerce, taking commerce. तो फैक्ट पे बात करना ज़्यादा ज़रूरी है आज के टाइम पे। तो ag-, again let's, let's come to the point. एक चीज़ समझ में आ गई that you need to have a longer vision. जितने भी लोग ट्वेल्थ के टाइम टेबल को लेके एक्साइटेड हैं, जितने भी लोग ट्वेल्थ को लेके ये सोच रहे हैं कि यार बढ़िया तो है, टाइम टेबल आ गया, let's, let's do anything, like फोड़ देते हैं, ट्वेल्थ में मज़े से काम करते हैं, मेहनत करते हैं, and let's build a very great result. ये motivation अच्छा है, मैं मना नहीं कर रहा कि गलत है, और ये motivation होना चाहिए, लेकिन याद रखना लंबी रेस में जीतने के लिए motivation से ज़्यादा discipline काम आता है। ठीक है, if you have to win in life, जंग जीतनी है तो तुम्हारा discipline जितना काम आएगा उतना motivation नहीं काम आएगा। बिकॉज एकदम से एड्रेनलिन रश होगा कि ट्वेल्थ की तैयारी शुरू करते हैं, नई कॉपियां खोलते हैं, नया काम करते हैं, and let's get a great result in grade twelfth. दो महीने बाद तुम ठंडे पड़े होगे, and again you will be questioning your life के क्यों नहीं मेरे, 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 अ, रिजल्ट्स आ रहे हैं, क्यों मुझे इतनी प्रॉब्लम्स आ रही हैं, मैं करियर को लेकर इतना सीरियस हूँ, फिर भी why I am failing again and again, twelfth में रिजल्ट अच्छा नहीं है, CUET भी मेरा लग रहा है कि अच्छा नहीं निकलेगा, एंड पता नहीं फिर कौन सा कॉलेज मिलेगा। एंड जितने लोग ये दिमाग में बट-, बना के बैठते हैं ना, पता नहीं कौन सा कॉलेज मिलेगा, तुम्हारा ब्रेन तुम्हें रीवायर करने को कह रहा है, बोल रहा है बेटा थोड़ा सा संभल जाओ एंड स्टार्ट थिंकिंग अबाउट कि it's not about the college at the end of the day, it's more about कि तुम्हारे पास डिग्री से कौन सा जॉब तुम्हारे हाथ में होगा।
तो यहाँ तक अगर तुम आ चुके हो, again we are into now almost going into 30 minutes, यहाँ तक अगर तुम आ चुके हो तो आज कॉपी पेन उठाना और लिखना कि ये मेरा 12th का रिजल्ट, ये मेरा CUET, ये मेरा जो कॉलेज है वो मेरे को क्या ला के देगा, ठीक है। Let's, let's do a fun activity, मैं तुम्हें बना के देता हूँ, ठीक है। दो, दो तरफ तुम्हें बनाना है, तुम्हें क्या करना है, एक बीच में लाइन खींचनी है। ये तुमने लाइन खींची, यहाँ पे लिख-, लिखा तुमने 12th प्लस CUET और प्लस तुम्हारा कॉलेज। नाउ यहाँ पे तुम्हें इसको आंसर करना है आज कि ये तीनों का मिक्स तुम्हें क्या देने वाला है, what is the end result जिस पे तुम इतनी आज मेहनत कर रहे हो। Let me know what is the end result, ठीक है। यहाँ पे तुम्हें एंड रिजल्ट निकालना है, और एल्स तुम्हें दूसरी तरफ लिखना है तुम्हारी लाइफ का एंड गोल क्या है। और हाँ, जब 12th के नीचे लिखोगे तो तुम यहाँ परसेंटेज डालोगे, CUET के नीचे लिखोगे तो तुम्हें यहाँ स्कोरिंग डालनी है, कॉलेज के नीचे तुम्हें यहाँ लिखना है कि उससे तुम्हें कौन सा कॉलेज मिल जाएगा। ये तीनों चीज़ें तुम्हें मेंशन करनी है और उसके बाद तुम्हें एंड रिजल्ट यहाँ पे लिखना ज़रूरी है कि उससे तुम्हारा कौन सा एंड गोल फुलफिल होगा, उसका एंड रिजल्ट क्या होगा। अब ये एंड गोल का मतलब क्या, जो इस तरीके से नहीं सोचते, जिनको नहीं पता कि उनका 12th का रिजल्ट क्या आएगा, ठीक है, जिनको नहीं पता उनका CUET का स्कोरिंग क्या आएगा, जिनको ये भी नहीं पता कि उनको कौन सा कॉलेज मिल जाएगा, बिकॉज लाइफ बहुत अनसर्टेन होती है, मिल जाए तो मिल जाए, नहीं मिले तो फिर क्या ना, अगेन discipline वाली बात हो गई, we have to prepare our self for the worst not for the best, right. हम करियर बना रहे हैं, हम कोई एक सांप सीढ़ी का खेल नहीं खेल रहे कि हार गए तो हार गए क्या ही हो जाएगा। तो जिनको नहीं पता उनके लिए सबसे बेस्ट सोल्यूशन है start focusing on your end goal. क्या चाहिए लाइफ से? क्या सीए बनना है तो फिर ये तो वैलिड ही नहीं बचता। क्या सीएस करना है तो फिर ये वैलिड ही नहीं बचता। क्या सीएमए करना है तो फिर ये वैलिड ही नहीं बचता। क्या सीएफए करना है तो फिर ये भी वैलिड नहीं, यहाँ पे वैलिड नहीं बचता। हाँ, दिल्ली यूनिवर्सिटी में जाना है, एसआरसीसी में जाना है, यही गोल है, तो ये वैलिड नहीं बचता। तो फिगर आउट, इस, इस, इस पूरे वीडियो को अगर यहाँ तक देखा है तो start figuring out your life कि don't get too much excited about your 12th board, CUET and college, इस, क्योंकि वो तो 95% क्राउड वही कर रहा है ना, motivation में जी रहा है। बेस्ट टाइम टेबल क्या होगा, best working, best studying time, time क्या होगा, देयर आर थाउजेंड थिंग्स। मतलब मेरे दिमाग में तो अभी इतनी चीज़ें आ रही हैं कि अगर मैं बोलना चालू करूंगा तो फिर ये वीडियो तो फिर 2 घंटे का भी बन सकता है। But my motive is to give you a different picture about your career के जहां पे you know you can मेक श्योर कि तुम किसी फैंसी और ड्रीम वर्ल्ड में नहीं रह रहे हो, right? You are focusing into something जिसमें तुम ज़मीन पे भी हो, आई शुड से, राइट? तुम्हें मालूम है कि तुम अगर कुछ करना चाह रहे हो तो उसमें तुमने कुछ चीज़ों को प्रॉपरली स्टडी करके रखा है, कुछ फैक्टर्स को प्रॉपरली स्टडी करके रखा है, and then you are actually preparing for your grade twelfth. Because I don't know, many students fail to understand कि ट्वेल्थ का रिजल्ट इट्स नॉट समथिंग जो तुम्हें सिर्फ रिकग्निशन दिलवा देता है फैमिली में, यू नो, फ्रेंड्स में, एंड, एंड यू नो, एक, एक तुम्हें क्या बोलूँ, एक तुम्हें ऐसा लगता है कि तुमने ट्वेल्थ का रिजल्ट बहुत अच्छा बना लिया तो you have achieved like everything in life. नहीं, वही बच्चे अधिकतर फेल होते हैं कॉलेज में आके जब वो देखते हैं कि मेरे जैसे तो और भी पचासों बने हुए हैं। ट्वेल्थ तुम्हें क्या सिखाना चाहिए मैं वो समझाना चाह रहा हूँ। ट्वेल्थ तुम्हें सिखाना चाहिए कि this is the start of my career. यहाँ पे whatever I will do that will act as a base to my entire career that I am going to build over it. मैं उसके ऊपर जो भी अपना करियर बनाऊंगा ना वो मैटर करेगा मेरे ट्वेल्थ से, नॉट रिजल्ट से। You, you, you are getting my point. उस, उस ट्वेल्थ की मेहनत से, उस ट्वेल्थ के हार्ड वर्क से, because it happens with people, specially with students के मेहनत तो बहुत की थी, 96% आ सकते थे लेकिन आए 85%। तो क्या मैं 85% वाले बच्चे से बात करना छोड़ दूं? नहीं, बिकॉज आई नो दैट वो 85% वाला बच्चा जो लाइफ में फेल हुआ है ना ट्वेल्थ में, 96 से 85 पे आया, again that is not kind of a failure, but उसके दिमाग में वो फेलियर है क्योंकि उसका टारगेट 96 था। तो मैं जानता हूं कि जिसने 96 अचीव कर लिए ऑलरेडी, बट जिसने 96 ड्रीम किए थे और वो 85 पे पड़ा है, वो 85% वाले में ज्यादा पोटेंशियल है to achieve something great, something big in life, क्योंकि उसने अपनी लाइफ की बहुत अर्ली स्टेज में ना फेलियर देख लिया है। हार्डवर्क करने के बाद भी, सब कुछ अलाइन करने के बाद भी, सब कुछ हिसाब से करने के बाद भी, प्री boards अच्छे गए, हाफ ईयरलीज अच्छे गए, सब कुछ अच्छा गया, बट अगेन वो परसेंटेज उसका ट्वेल्थ में नहीं बना। तो मुझे मालूम है कि वो फिर क-, कुछ भी कर सकता है फिर सक्सेसफुल होने के लिए। उसके लिए है कि उसी बच्चे के लिए कि start focusing on your end goal. अगर तुम्हारा वो क्लियर है तो फिर तुम सब क्लियर हो। तो ये वाला जो मैंने तुम्हें बताया ना, ये, ये जो अभी मैंने तुम्हें करके दिखाया, ये तुम भी करना, तुम्हें बहुत मजा आएगा। तुम्हें ऐसा लगेगा कि तुम्हें कुछ एटलीस्ट राह तो मिली है। नाउ ठीक है, यहाँ तक हो गया। लेट्स कम टू, अब, अब वो लोग जा सकते हैं अ, एक, एक पाँच मिनट के, जो अभी मैं एक पाँच मिनट का कॉन्वर्सेशन करने वाला हूँ। You can go, those who are into the 70 and 90% bracket, those who are into college and maybe, uh, you are into a professional course, तुम्हें समझ में आ गया, क्लैरिटी आ गई कि मैं क्या कहना चाहता हूँ। बट एक लास्ट का नोट ये कह, कह रहा हूँ मैं कि जैसे माँ बाप से हिंट मिलती रही है, जैसे टीचर से हिंट मिलती रही है कि by the end of the day no exam will matter, मैंने बहुत अच्छी बात बोल दी। By the end of the day in your 12th no exam will matter. आ, मुझे मालूम है 12th में boards दो बार होता है, but what I want to say is कि कोई भी एग्जाम मैटर नहीं करेगा जो इंटरनली हो रहा है एंड boards नहीं ले रहा है, तो boards मैटर करेगा। ऐसे ही ना तुम्हारा 12th CUET college ना प्रोफेशनल डिग्री मैटर करेगी जब तक वो चीज़ कन्वर्ट काय में नहीं हो रही है, जॉब में नहीं हो रही है। If it converts into job every single degree will count. ऐसी अगर तुम्हारा 12th में बोर्ड रिजल्ट बहुत अच्छा आया तो जितने भी इंटरनल एग्जाम्स में तुम्हारे नंबर अच्छे आए थे वो भी बहुत अच्छे लगेंगे, लेकिन सब इंटरनल एग्जाम्स में तुम्हारे नंबर खराब आए एंड जो बोर्ड का रिजल्ट आया उसमें तुम्हारा बिल्कुल रिजल्ट खराब आया, तो फिर जो तुमने मेहनत की भी होगी ना वो भी मैटर नहीं करेगी, वो उसमें जो रिजल्ट अच्छा आएगा वो भी मैटर नहीं करेगा। Same goes on with your career. If you don't get a very good job, high paying job, तो तुमने जो 12th CUET college and professional degree के लिए मेहनत की थी that won't matter at all. So last suggestion, focus on bigger goals, focus on bigger ambitions that you want to achieve, and take these, uh, exams or maybe these small achievements as stairs to success कि इनके थ्रू चढ़ के तुम ऊपर जाने वाले हो। इनको एंड रिजल्ट एंड गोल मत मान के रखना। Don't be so over confident कि 12th का रिजल्ट अच्छा आ गया तो CUET निकल गया है, नहीं, दोनों बहुत अलग हैं। CUET बहुत अच्छा आ गया है, कॉलेज बहुत अच्छा मिल गया है तो करियर बन गया है, नहीं। मैं बहुत कॉलेजेस में गया हूँ सेमिनार्स लेने के लिए, तो मुझे मालूम है कि क्या सीन है। ऐसा नहीं होता है, जब तक जॉब हाथ में नहीं है तब तक कुछ सही नहीं है। तो लास्टली चलो अब बात करते हैं जो, अ, लेस देन 50% है, या ये मान लेते हैं 50 से वो 70% के ब्रैकेट में आते हैं। मैं ये नहीं कह रहा कि तुम्हारा ये रिजल्ट आ गया है 12th board में, लेकिन एक पैटर्न देखना, ठीक है। अब, अब अगेन motivation से ज़्यादा discipline और हम्बल रह के ये बात सुनना। अगर तुम 8th class से अपना पैटर्न देखना चालू करो क्लास 11th तक, तो अगर तुम हमेशा 50% के ब्रैकेट में रहे हो तो the maximum push that you can get is near about 70% only. अगर 8th class से लेकर 11th class तक बाय टेकिंग कॉमर्स तुम 50% के ब्रैकेट में रहे हो, हर बार तुम्हारा रिजल्ट जो है वो नियर अबाउट 50 रहा है, तो तुम 70% मैक्स अचीव कर पाओगे अगर तुम 12th में बहुत मेहनत भी कर लेते हो तो। अरे सर आप तो डिमोटिवेट कर रहे हो। नहीं भाई, रियलिटी चेक दे रहा हूँ। बट क्या मैंने ये बोला कि तुम उससे फेल हो जाओगे लाइफ में, करियर में? नहीं, मैं बस ये कह रहा हूँ कि इतनी ही ग्रोथ दिखती है 20 टू 25% मैक्सिमम। बहुत एक्सेप्शनल केसेस होते हैं, जो कि इससे भी बढ़िया रिजल्ट लेके आ जाते हैं, लेकिन वो एक्सेप्शन की बात कर रहे हैं अपन 0.2% लोगों की। अगर आपको लगता है आप लाइफ में वो 0.2% में हैं जो 50% से उठ के सीधे इस बार 96% लेके आने वाले हैं और आपके स्कूल्स में जितने भी टॉपर्स रहे हैं उनके नाम आपके बस नीचे ही आने वाले हैं, तो मोर पावर टू यू भाई। फिर तो मैं तुमसे कुछ बोल ही नहीं सकता, क्योंकि तुमने फिर डिफाइन कर लिया कि तुम्हारा पूरा करियर अब motivation पे ही जाएगा, फोड़ देंगे नहीं तो तोड़ देंगे नहीं तो कुछ नहीं करेंगे वाला सीन, तो वो बहुत अच्छी बात है। But that doesn't mean you are a failure in life. एक चीज़ मैं तुम्हें बता दूं कि जितने भी ब्रिलियंट माइंड्स हैं वो कभी भी 12th के रिजल्ट के बेसिस पे डिफाइन नहीं किए गए हैं, राइट? तो मैं भी तुम्हें यही बोलूँगा कि तुम सबको जो कि 70% एंड बिलो वाले आज तक रहे हैं, तुम्हारे लिए वो एंड गोल आज के टाइम पे बनाना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि अगर तुम नहीं बनाओगे तो सबसे ज़्यादा कॉलेजेस में पिसने वाले बच्चे, सबसे ज़्यादा, अ, you know, ये डिग्रीज के पीछे भाग के फेल होने वाले बच्चे, ये वही लोग हैं जो 50 से 70% के ब्रैकेट में आते हैं। और मैं नहीं चाहता कि तुम अपने लाइफ के आने वाले कमिंग 7 इयर्स, आने वाले 7 साल सिर्फ इन डिग्रीज के पीछे भागते हुए बिता दो, जहां तुम्हें भी मालूम है कि अगर तुम 70% पे हो तो तुम्हारे लिए सीए एक बहुत डिफिकल्ट टास्क है, क्योंकि तुम्हारे साथ फिर जो चीज़ें जुड़ी हुई हैं जो तुम्हें अच्छा रिजल्ट नहीं लाने देती हैं, वो बहुत डिटेल में मैं कभी किसी वीडियो में तुम्हें डाल के बताऊंगा कि तुम्हारा वो discipline लेवल नहीं है, तुम्हारा वो इंटरेस्ट लेवल नहीं है, तुम्हारा वो पैशन नहीं है कि तुम्हें पढ़ाई करते हुए motivation आता हो, तुम पढ़ने बैठते हो लेकिन पढ़ाई नहीं होती, फिर जब पढ़ाई होती भी है तो चीज़ें कुछ टाइम बाद भूल जाते हो, एक चैप्टर याद रहता है दूसरा चैप्टर याद नहीं रहता, अकाउंट्स में कुछ फॉर्मूले याद रहते हैं कुछ नहीं रहते हैं, कुछ एंट्रीज गड़बड़ हो जाती हैं, कुछ ऐसी गलतियां हो जाती हैं जो तुम लगता नहीं है कि तुम गलतियां कर रहे हो बट वो गलतियां होती चली जाती हैं। तो there are thousand things that play a role, like वो तुम फिर काउंट भी नहीं कर सकते, ठीक है। तो गोल्स को रियलिस्टिक रखना बहुत ज़रूरी है। देर आर मैनी थिंग्स आज के टाइम पे जहां तुम अपना करियर ऑप्शन बना सकते हो, ठीक है। तो इस वीडियो को एंड करते हुए मैं बस यही बोलूँगा कि you will now, uh, let me know in the comment section कि अगर तुम लेस देन 50% वाले हो या 50 टू 70% ब्रैकेट वाले हो तो तुम अपना करियर, अपना गोल किस फील्ड में देखते हो आज के टाइम पे, कहाँ तुम्हें लगता है कि you will become highly successful. It can be anything, it can be into digital marketing, it can be into content creation, it can be into anything, music वगैरह ले लो, स्पोर्ट्स वगैरह ले लो, डिपेंडिंग अपॉन यू। तुम मुझे बताओ कि तुम अपना करियर किस जगह पे देखते हो। अगर मैं तुम्हें एक ब्रॉडर पिक्चर दिखाऊं और बोलूं कि you don't have to look for CUET, you don't have to look for 12th board result, you don't have to look for college, कि तुम ये तीन चीज़ें छोड़ दो and give me the end goal, give me the final goal जहां तुम बैठना चाहते हो, वो मुझे बताओ। तो तुम कमेंट सेक्शन में मुझे क्या सजेस्ट करोगे कि तुम क्या करना चाहते हो। तो let me know whether this video was valuable और फ्रूटफुल फॉर यू और नॉट, और क्या तुम्हें एक डिफरेंट पर्सपेक्टिव, uh, 12th boards को लेके देखने को मिला या नहीं। And I will be very happy कि यू टेल मी कि मैं किस नेक्स्ट टॉपिक पे वीडियो बनाऊं। एंड I know कि बहुत सारे लोगों को ये जानना है कि मैंने एक साल डेढ़ साल ऑलमोस्ट के लिए कि यूट्यूब क्विट क्यों किया था। तुम डालो कमेंट सेक्शन में कि तुम्हें मेरे से क्या-क्या जानना है, मैं उसी पे हो सकता है वीडियो बनाऊं। धन्यवाद।